नमस्कार मैं हूं सोन्य और आप देखरें एक्स्प्रेस नियूज भारत बोकारो का हर्षिता ग्लोबल अजुकेशनल अकेडमी बच्चों के भविश के साथ खिलवार करने से कभी नहीं चूपता वही इस कॉलेज में बच्चों से डोनेशन के नाम पर वसूली की जा रही है देखे रिपोर्ट उन्होंने इस कॉलेज में नामंकन लिया तीन सेमिस्टर के शुल्क जमा करने के बाद इन चात्र चात्राओं से 50,000 का डोनेशन मागा गया और पैसे लेने के बाद भी इनका रेजिस्ट्रेशन जार्खन फार्मेसी काउंसिल में नहीं किया गया अर्थात पूरी तरह से एक साल दोनों बच्चों का बरबाद कर दिया छात्रों के आवेदन पर कारवाही तो हुई उसके बाद काटे गए रसीद के अनुसार सेमिस्टर के शुल्क तो चेक के माध्यम से वापस कर दिये गए लेकिन डोनेशन के पैसे जितका कोई रिसेव काउंसिल के द्वारा सुनवाई और पत्रक तथा कारवाही के पत्रक भी सबूत के तौर पर मौजूद हैं अब दूसरी बात यहां है कि यहां तो भौश्य के साथ खिलवार करने की बात हुई अब जान के साथ कैसे खिलवार करता है यहां हम आपको बताएंगे स्कूल कॉलेज अथवा हॉस्टिल के ऊपर से यदि एक लाग तैस हजार वोल्ट का हाई टेंशन तार गुजर जाए तो वहां पर किसी भी कीमत पर किसी भी स्कूल कॉलेज अथवा हॉस्टिल या कोई भी सामोहिक कारिक्रम वाले व्यापार चुलाने की अनुबती नहीं ह दिखा रही हूं कि हर्षिता ग्लोबल एडुकेशन एकेडमी कॉलेज के प्रांगण से होकर एक नहीं दो-दो हाई टेंशन तार गुजर रहे हैं जो की खत्रे की घंटी है यदि कोई दुरगटना नहीं भी होती है तो भी मानव के शरीर से अधिक उरजा उपर बिजली के तार में से गुजरने के कारण वहां रहने वाले बच्चों के शरीर में हमेशा कुछ न कुछ बिमारी होती रहेगी और यदि भूल से किसी कारण वश कोई भी तार टूट जाए तो फिर कॉलेज में आग तो लगी ही जाएगी अगर कोई बच्चा चपेट में आ गया तो निश्टित रूप से उसकी जान चली जाएगी अर्थात यह कॉलेज के प्रांगन से होकर गुजरने वाला हाइटेंशन एक लाग तैटीस हजार पोल्ट का वायर हमेशा खत्रे की घंटी बजा रहा है अर्थात यह कहने में कोई अतिश योक्ती नहीं होगी कि यह कॉलेज बच्चों के भवशे के साथ साथ जान से खिलवार करने में भी नहीं चूकता यह कॉलेज के भौगौलिक इस्तिती यहां है कि बोकारोश शहर से लगभग 15 किलोमेटर दूर है इस कॉलेज में ना ही एम्बूलेंस की विवस्ता है और ना ही कोई हॉस्पिटल अर्थात जो कि कॉलेज को 2017 के बाद मानेता मिली है जब की तार बहुत पहले से गुजरा है फिर भी वहां के डारेक्टर निरंजन सुतार ने कैसे कॉलेज बना लिया यह सोचने वाली बात है वैसे तो निरंजन सुतार जो की हर्शिता ग्लोबल एजुकेशन के डारेक्टर पूरे जिला तथा जहारखन फार्मेसी काउंसिल में अपना पूरा पूरा रसूख रखते हैं तभी तो हाई टेंशन तार उनके प्रांगन से गुजरने के बाद भी उन्हें मानिता मिल गई और धडलने से बच्चों के भविश्ट एवं जान के साथ खिलवार करने से भी नहीं का भी ध्यान अब तक इस ओर नहीं गया है या अगर गया भी होगा तो उसके सरूक के कारण अभी तक कोई भी हस्तशेव बोकारो जिला प्रशासन की ओर से नहीं हुआ है तो क्या माना जाए कि बोकारो जिला प्रशासन अथ्वा जहारखन फार्मेसी काउंसिल या PCI नई दिल्ली किसी दुरघटना के होने का इंतजार कर रही है ताकि दुरघटना हो जाए तब जाकर कारवाही करें मैं सचिनानन मिश्रा बोकारो जिला प्रशासन जहारखन फार्मेसी काउंसिल एवं PCI नई दिल्ली से यह मांग करता हूं कि यथा शीगरेस कॉलेज की मान्यता रद की जाए और मान्यता तभी दी जाए जब तक या तो हाइटेंशन तार वहां से दूर दूसरी जगह शिफ्ट कर दिया जाए अत्वा कॉलेज को ही दूसरी जगह शिफ्ट किया जाए क्योंकि किसी भी व्यक्ति को छात्रों के साथ भविष्ट एवं जान के साथ के लिए कॉलेज चल रहा है कॉलेज का नाम है हर्थात हर्षिता ग्लोवल एजुकेशनल एकेडेमी इस कॉलेज में डी फर्मा की पढ़ाई होती है यहां के डारेक्टर स्री निरंजन सुतार जी हैं जो की काफी रसूख वाले हैं और यही रसूख के चलते यह बच्चों के भविशी एवं जान से खिलवाड करने से भी नहीं चुकते उदाहरन के तौर पर मैं दिखाने जा रहा हूं कि इन्होंने दो बच्चों का रजिस्ट्रिशन दो हज्जार इकीस तैस के लिए लिया समिस्टर के फी भी लिये और जब दो समिस्टर बीथने वाला है तब इन्होंने अच्चानक पचास-पचास हजार रुपया डोनेशन के डिमांड रख दी और या कहने लगे कि जब तक आप नहीं देंगे तब तक आपको हम रजिस्ट्रिशन नहीं करवाएंगे रसीद कटने के और समिस्टर फी देने के बाबजूद इन्होंने जारखन फार्मेसी कॉंसिल में बच्चों का रजिस्ट्रिशन नहीं भेजा जिसका प्रमान पत्र मैं दिखाने जा रहा हूं, इसके साथ साथ जब बच्चों ने जारखन कॉंसिल में शिकायद दर्ज की, तो कॉंसिल में सिकायद तो हुए, और सिकायद दर्ज होने के बाद, बहुत देर के बाद अखिरकार इन्हों ने चेक के माध्यम से पैसा लौटा दिया तो पैसा लौट जाने से बच्चों की जो साल भर के भविश्य बरबाद होंगे उसका जिम्यवार कौन होगा दूसरी बात मैं यह बताना चाह रहा हूं पचास पचास हजार रुपया दोनों छात्र छात्राएं जो थे उन्होंने विदाउट रिसीविंग डोनिशन के रुप में दिया था ताकि मेरा एक साल बच जाये उसे उन्होंने हजब कर लिया इस बात की शिकायत भी दोनों ने कौनसिल में की थी सुनवाई के दौरान प्रमाण नहीं होने के कारण जारखन कौनसिल और वैसी कौनसिल ने रसीद की रकम थो लौटवा दी लेकिन जो डोनिशन के लाख रुपया थे वो यह जनाब हाजम कर गए दूसरी बात यह तो हुई भविश्य के साथ खिलवाल लेकिन जान के साथ कैसे खिलवाल करते हैं वह हमाई दिखाने जा रहा हूं यह देखिए यह कौलेज का प्रांगण है और कौलेज के प्रांगण से होकर हाई टेंसन अर्थाथ एक लाख तेटीस हजार वोल्ट वारत नमस्कार मैं हूं सोन्य और आप देख रहे हैं एक्स्प्रेस न्यूज भारत बोकारों का हरसिता ग्लोबल अजुकेशनल अकेडमी बच्चों के भविश के साथ खिलवार करने से कभी नहीं चूपता वही इस कॉलेज में बच्चों से डोनेशन के नाम पर वसूली की जा रही है देखे रिपर्ट